हेलो एवरीवन गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं iit jee का exam kab de sakte hai। टेंथ के बाद दे सकते हैं, एलेवेंथ के बाद दे सकते हैं या ट्वेल्थ के बाद दे सकते हैं। तो iit jee exam देने का जो मौका है वो कब मिलेगा? तो बच्चों सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि भाई आईआईटी का जो पेपर है वो आपको पता होगा कि भाई mains और advanced के फॉर्म में होता है। तो पहले आपको mains देना पड़ता है, आफ्टर डेट आपको advanced देना पड़ता है। तो देखिए बात यहाँ पे आती है कि भाई पहले मेन देना पड़ेगा, तो भाई ये कब पेपर हमको देने को मिल जाएगा? तो देखिए ये पेपर आप क्या है ट्वेल्थ अपेयरिंग से देना क्या स्टार्ट कर सकते हैं। मतलब आपको इलेवेंथ में मौका नहीं मिलेगा, आपको टेंथ में मौका नहीं मिलेगा, आपको ट्वेल्थ अपेयरिंग में मौका मिलेगा। ट्वेल्थ अपेयरिंग का मतलब होता है जिस साल आप ट्वेल्थ की तैयारी कर रहे हैं, जिस ईयर आप ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम देंगे, उस ईयर में आप क्या है जेईई mains का पेपर दे सकते हैं, तो iit jee का पेपर दे सकते हैं। और उसके बाद आप नेक्स्ट ईयर भी iit jee mains और advanced का पेपर क्या है दे सकते हैं। तो ट्वेल्थ अपेयरिंग में और ट्वेल्थ अपेयरिंग के बाद आप iit jee mains और advanced दोनों का पेपर आपको क्या देने को मिलेगा। और अगर कोई आपका कंफ्यूजन है जो आप पूछना चाहते हैं वो नीचे आप comment बॉक्स से comment करके पूछ सकते हैं। और ऐसी वीडियो देखने के लिए आप चैनल को जरूर subscribe करें, नोटिफिकेशन दबाएं, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। And thanks for watching our video.